Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian Medical Lecture. नया टॉपिक लेकर आया हूँ IV fluid. इसमें सारी चीजें NS क्या होती है, DNS क्या होती है, RL क्या होती है, D5, D10, D25, Mannitol, Isolyte, ये सारे जो सॉल्यूशन है ये कितनी मात्रा में दोगे, कब कब दोगे, किन पेशेंट को नहीं दोगे, किन पेशेंट को देना चाहिए, कितने डोजेस में देना चाहिए, दिन भर में कितना अमाउंट चढ़ाना चाहिए, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषा में देखेंगे, कौन कौन सी कंडीशन में देते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकती है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड क्या है, इस प्रकार की पूरी डिटेल में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। स्टार्ट करते गाइस IV fluids के बारे में। देखिएगा, full form of IV fluid, intravenous fluid. Intravenous fluid which is directly inject into vein. सबसे पहली बात है इंट्रावीनस फ्लूइड जिसे हम लोग नसों के अंदर डायरेक्टली इंजेक्ट करते हैं, इंट्रावीनस फ्लूइड कहलाता है। NS होता है आपका नॉर्मल सलाइन, DNS होता है Dextrose Normal Saline, RL होता है Ringer's lactate solution, D5 में भी होता है dextrose, pure dextrose is a sugar, sugar होती है जो कि हाइपोग्लाइसेमिक पेशेंट होते हैं, जिनकी शुगर कम होती है, उनकी शुगर इंस्टेंट मेंटेन करने के लिए यूज करते हैं। D5, D25 solution होता है, Mannitol सॉल्यूशन आता है, आइसोलाइट्स आते हैं। ये सॉल्यूशन को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करेंगे NS यानी कि नॉर्मल सलाइन के बारे में। कंपोजिशन की अगर बात करूँ कि भैया NS के अंदर क्या क्या चीजें आपको अवेलेबल रहती है, NS के अंदर सिंपली 0.9% NaCl है ना कि सोडियम क्लोराइड होता है। इसके अलावा 10 एम एल बोतल की होती है, 100 एम एल की एक बोतल होती है, 500 एम एल की बोतल होती है और 1000 एम एल की बोतल होती है। ठीक है, ये क्वांटिटी आपको इसमें अवेलेबल हो जाती है। कंपोजिशन में याद रखना, हर एक बोतल में 0.9% सोडियम क्लोराइड पाया जाता है। इसका इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखना। आगे बढ़ता हूं मैं NS के बारे में। यूजेस के सबसे इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में हम समझेंगे। डिहाइड्रेशन, यदि किसी प्रकार का पानी की कमी हो गई हो किसी भी कारण से, या फिर दस्त लग रहे हो, या फिर वोमिटिंग वगैरह की वजह से डिहाइड्रेशन हो रहा हो, किसी भी कारण से यदि डिहाइड्रेशन होता हो तो हम लोग डिहाइड्रेशन में NS नॉर्मल सलाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं 500 एम एल का। इसके अलावा बात करता हूँ वुंड, वुंड वॉशिंग, यानी कि किसी प्रकार का घाव हो, उस घाव को धोने के लिए, वॉश करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। डाइल्यूशन ऑफ इंजेक्शन, इंजेक्शन को मिलाने के लिए आपको सबको पता है आप किसका इस्तेमाल करते हो। और मेंटेन वाटर बैलेंस, यानी कि शरीर में पानी की पूर्ति करने के लिए, पानी की कमी होने पे उसका मेंटेनेंस करने के लिए आप IV fluid में NS यानी कि नॉर्मल सलाइन को इस्तेमाल कर सकते हो। बात करते हैं इसके डोजेस की, तो डोज कितनी मात्रा में देना है। Doses is normal saline is completely depended on पेशेंट कंडीशन एंड डिसीज, यानी कि पेशेंट की प्रॉब्लम उसकी बीमारी के ऊपर निर्भर करेगा कि कितनी ज़रूरत उसको है। बच्चा है तो बच्चे को कम देना पड़ेगा, बड़ा है तो बड़े को कितनी मात्रा में डिहाइड्रेशन है वो चेक करना पड़ेगी, उसके बाद ही हम उसको IV fluid देंगे। इसमें अगर देखा जाए स्टैंडर्ड डोजेस की तो 2000 से 3000 एम एल इन 24 आवर, यानी कि मरीज को लगभग 2000 से 3000 एम एल 24 घंटे के अंदर ये दिया जा सकता है। ये स्टैंडर्ड डोजेस मैंने बताया, इतना डोजेस आप दे सकते हो, पर किसी पेशेंट को जरूरत कम है तो आप यहाँ पे उसको डोजेस कम भी कर सकते हो, बट हाईएस्ट जो लेवल जाता है 3000 एम एल से 24 घंटे में इसको ज़्यादा नहीं दिया जाना चाहिए, ठीक है। NS होता है नॉर्मल सलाइन, इंपॉर्टेंट है, डोजेस याद रखना। आगे बढ़ता हूँ, कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब किन मरीजों में, कौन से मरीजों को नहीं दिया जा सकता। पहला हाइपरटेंशन, यानी कि किसी बीपी हाई रहता है किसी व्यक्ति का, हाइपरटेंशन में पेशेंट है यानी कि, तो उसको NS यानी कि नॉर्मल सलाइन, क्योंकि उसमें नमक का पानी होता है और नमक से ब्लड प्रेशर बढ़ता है, सोडियम क्लोराइड ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है, तो हमें कभी भी NS को हाइपरटेंशन वाले पेशेंट में, ज़्यादा ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट में, अधिक रक्तदाब वाले मरीजों में इस्तेमाल नहीं करना है। कार्डियक पेशेंट में भी इसको इस्तेमाल नहीं किया जाता, याद रखना, किसी प्रकार की कार्डियक डिसीज है तो। और किडनी डिसीज में या फिर किडनी फेलियर होने पर भी NS का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया जाता। तो ये तीन कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, याद रखना, हाइपरटेंशन, कार्डियक पेशेंट और किडनी फेलियर, इन तीनों पेशेंट में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ता हूँ, DNS दूसरा IV fluid होता है Dextrose Normal Saline. जैसे कि नाम से क्लियर होगा कि Dextrose एक प्रकार की शुगर होती है, शक्कर होती है। नॉर्मल सलाइन यानी कि नमक का पानी, जो NS सोडियम क्लोराइड तो है ही सही, साथ में Dextrose यानी कि शक्कर का पानी भी इसमें मिला दिया गया। तो 0.9% HCl और 5 ग्राम Dextrose 500 ml की बोतल में पाया जाता है, इतना ध्यान रखना। इस बोतल में यानी कि 500 ml की बोतल आती है, 500 ml की बोतल में 5 ग्राम तो Dextrose होता है और उसमें 0.9% सोडियम क्लोराइड पाया जाता है, ठीक है। यूजेस की बात करूं मैं Dextrose Normal Saline की यूजेस में सबसे पहले डिहाइड्रेशन आता है, पानी की कमी होने पर आप दे सकते हो। हाइपोग्लाइसेमिक पेशेंट यानी कि हाइपो मतलब कम, ग्लाइसेमिक मतलब शुगर, शुगर यदि किसी व्यक्ति की कम हो तो शुगर की कमी की बढ़ाने के लिए, क्योंकि इसमें Dextrose है, शुगर है, तो शुगर बढ़ेगी, dextrose normal saline. To treat insulin shock, यदि किसी प्रकार का इंसुलिन शॉक हो गया हो तब भी इस्तेमाल कर सकते हो। इन एक्सीडेंटल कंडीशन, यदि किसी प्रकार का मरीज है जिसको एक्सीडेंट की वजह से फ्लूइड लॉस हुआ है, ब्लड की कमी हो गई है, तो उसका <clears throat> आप शुगर चेक कर लो, शुगर नॉर्मल है, ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, तो उस पेशेंट को ये DNS दे सकते हो, ठीक है। डायरिया यानी कि किसी बच्चे को भी दस्त लग गए हो तब भी DNS का इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही जल्दी इससे रिकवरी मिलती है, फ्लूइड बैलेंस मेंटेन होता है उसके शरीर का, ठीक है।
DNS इंपॉर्टेंट है, पाँच सौ एम एल की बोतल है, याद रखिएगा। पाँच सौ एम एल की बोतल में जो कंपोजिशन पाए जाते हैं, पाँच एम पाँच gram dextrose plus zero point nine percent sodium chloride. आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट नेक्स्ट आता है आपका डोजेस ऑफ DNS की क्या, अब कितना standard doses, quantity of dextrose normal saline is patient dependent होता है, पेशेंट के ऊपर निर्भर करता है कि भैया कितनी प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग। बट स्टैंडर्ड अगर डोजेस की बात करूं तो 2500 से तीन हज़ार, तीन हज़ार एम एल तक 24 घंटों में, यानी कि 24 घंटों में 2500 से लेकर 3000 एम एल तक आप जो पेशेंट है, मरीज है, उसको Dextrose नॉर्मल सलाइंस दे सकते हो। नोट, शुगर और रक्तदाब वाले पेशेंट को Dextrose नॉर्मल सलाइन नहीं दिया जाता है, यानी कि किसी का ब्लड प्रेशर यदि ज़्यादा हो, यदि किसी को हाइपरग्लाइसेमिक पेशेंट हो, ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा हो, तो इन दो प्रकार के मरीजों में कभी भी DNS नहीं देते, क्योंकि DNS में सोडियम क्लोराइड नमक का पानी तो है, साथ में शक्कर का पानी भी है, है ना। तो क्या होगा इससे उसका शुगर बड़ा होगा तो और ज़्यादा वो हाइपर में चला जाएगा, और अगर हाइपर हाइपर टेंशन है यानी कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा है तो और अगर आप NS दे दोगे, नॉर्मल सलाइन भी रहता है इसमें DNS में, तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है गाइज ये DNS. आगे बढ़ता हूँ, <clears throat> Dextrose. अब देखो अभी तक हमने DNS पढ़ा, DNS के बाद हम लोग डी, प्रॉपर डी, डी मतलब होता है Dextrose, प्योर शक्कर का पानी, नमक का पानी नहीं है, प्योर इसमें शक्कर का पानी है। फाइव परसेंट यानी कि पांच ग्राम Dextrose हंड्रेड एम एल, सौ एम एल की बोतल में पांच ग्राम वाला भी मिलता है, दस ग्राम वाला भी मिलता है, और पच्चीस, यानी कि इसकी क्वांटिटी हाई होती जाती है, जितना ज्यादा पेशेंट को नीड है उस अकॉर्डिंग इस्तेमाल किया जाता है। डिहाइड्रेशन होने पर, पानी की कमी होने पर Dextrose का इस्तेमाल करेंगे। हाइपोग्लाइसेमिक पेशेंट यानी किसी मरीज का जो है शुगर लेवल यदि कम है उसको बढ़ाने के लिए हम लोग मेंटेन करने के लिए कर सकते हैं। हाइपोटेंशन यानी कि रक्त दाब कम होने पर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। किसी का ब्लड प्रेशर कम हो रहा हो तो ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा डायरिया, दस्त वगैरह में भी आपका इस्तेमाल कर सकते हो, याद रखना इंपॉर्टेंट है। Dextrose के बाद आता है डोजेस की इसके, तो डोजेस में 2000 ml से 3000 ml 24 घंटे में मरीज को दिया जा सकता है, यानी कि 24 घंटे में 2000 से 3000 ml से ज्यादा मरीज को नहीं देना होगा। ये इंपॉर्टेंट है डोजेस जो कि Dextrose के बताए हुए इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। कॉन्ट्राइंडिकेशन वही है भैया कि सिंपली Dextrose किस मरीज को नहीं देना है, जिस मरीज की शुगर लेवल बहुत ज्यादा हो उस मरीज को ये नहीं दिया जाता। RL की बात करते हैं, Ringer lactate fluid. Ringer's lactate fluid में क्या पाया जाता है? It's mixture of electrolyte in which present sodium chloride, potassium chloride, sodium lactate. मतलब ये इलेक्ट्रोलाइट का एक घोल होता है। जब भी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट की कमी आती है, जब भी हम लोग इलेक्ट्रोलाइट की बॉडी में लेवल डाउन होता है तब इस्तेमाल करना चाहिए। यह इलेक्ट्रोलाइट का मिक्सचर होता है जिसमें कि सोडियम क्लोराइड पाया जाता है, पोटेशियम क्लोराइड पाया जाता है, सोडियम लैक्टेट पाया उसमें जाता है। डोजेस की बात करूं RL के रिंगर लैक्टेट फ्लूइड के, तो पेशेंट के कंडीशन पे डिपेंडेड, बट स्टैंडर्ड डोजेस आप 500 ml से 1000 ml तक 24 घंटे में मरीज को दे सकते हो। This is the standard doses जो कि मरीज में दिया जाता है। याद रखना इंपॉर्टेंट है गाइस, 500 से 1000 ml 24 घंटे में दे सकते हैं। आगे बढ़ता हूं यूजेस पे, तो RL जो रिंगर लैक्टेट फ्लूइड है डिहाइड्रेशन वाले मरीज को आप इस्तेमाल करो। इलेक्ट-, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस यानी कि इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो गई हो, इम्बैलेंस हो रहा हो, तब भी इस्तेमाल कर सकते हो। ड्यूरिंग द सर्जरी, किसी प्रकार की सर्जरी के बाद आप इस्तेमाल कर सकते हो या सर्जरी के पहले इस्तेमाल किया जाता है। बर्निंग, बर्निंग कंडीशन, यदि किसी कोई व्यक्ति जल गया है तो जलने की कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि उसकी बॉडी में से इलेक्ट्रोलाइट बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं बर्निंग केसेस में, तब भी इस्तेमाल कर सकते हो। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, किसी प्रकार का कुपोषण अगर बच्चे को है या फिर कोई व्यक्ति है जिसको कुपोषण वाली दिक्कत देखने को मिल रही है, तब भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। हाइपोटेंशन, यदि ब्लड प्रेशर कम हो तब भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और it is suitable for diabetic patient, यानी कि किसी प्रकार का डायबिटिक पेशेंट हो और फ्लूइड लेवल इंबैलेंस हो रहा हो तब RL इस्तेमाल किया जा सकता है। डायबिटिक पेशेंट में सूटेबल होता है, दिया जाता है शुगर वाले मरीजों को RL Ringer's lactate fluid. आगे बढ़ता हूं मैं Mannitol सॉल्यूशन। देखिए गाइस, Mannitol सॉल्यूशन क्या होता है? This is the type of diuretic solution, it mean it increase the volume of urine, यानी कि यह डायूरेटिक सॉल्यूशन होता है, अर्थात ये यूरिन की मात्रा को बढ़ा देता है। अब देखो Mannitol जो है, Mannitol क्या करेगा, हमारी यूरिन के आउटपुट को बढ़ा देगा और शरीर में मेंटेन्स करेगा फ्लूइड का, ठीक है। 20 ग्राम Mannitol इन 100 ml composition दिया हुआ है कि भैया जो 20 ग्राम है, 20 ग्राम होता है Mannitol इन 100 ml, यानी कि 100 ml पानी में 20 ग्राम Mannitol पाया जाता है। डायूरेटिक सॉल्यूशन है, यूरिन की मात्रा को शरीर में बढ़ाता है। आगे बढ़ता हूँ, यूजेस की बात करते हैं। यूजेस में सिंपली याद है, याद रखना कि इंक्रीज यूरिनेशन या हमारे यूरिन की मात्रा को बढ़ाने में मदद करता है। एक्यूट रीनल फेलियर, किसी प्रकार का रीनल फेलियर है तब भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और सेरिब्रल एडिमा हो गया हो, सेरिब्रल एडिमा का मतलब होता है सेरिब्रम के अंदर किसी प्रकार का एडिमा बन गया हो तब भी इस्तेमाल होता है। हार्ट डिसीज में भी सुरक्षित है, सूटेबल होता है। स्किन डिसऑर्डर यानी किसी प्रकार का त्वचा संबंधित कोई रोग हुआ हो तब भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आता है लास्ट आपका Isolyte. Isolyte क्या होता है? It is mainly use for children, यानी कि बच्चों में Isolyte इस प्रकार का IV सॉल्यूशन आता है, ये बच्चों में सूटेबल होता है, बच्चों में इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है। Dextrose 5% इसके अंदर पाया जाता है। सोडियम, सोडियम एसिटेट 0.32% पाया जाता है। पोटेशियम क्लोराइड 0.30% पाया जाता है। मैग्नीशियम क्लोराइड 0.31% इसके अंदर पाया जाता है। ये बच्चों के अंदर पीडियाट्रिक में Isolyte इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है। Isolyte के यूजेस बच्चों में बहुत ज़्यादा डायरिया हो गया, मिसलस एक बीमारी होती है, सब पूरे शरीर में पिंपल पिंपल बन जाते हैं, उसके अलावा सेरेब्रल पाल्सी यानी कि मानसिक विकार होता है, मानसिक बच्चों में इसका Isolyte का इस्तेमाल किया जा सकता है, सूटेबल होता है। याद रखना ये तीन इंपॉर्टेंट इसके यूजेस है, पीडियाट्रिक में यूज करते हैं। I hope कि आपको इतनी चीज समझ में, इस तरह की डिटेल से आपको चाहिए हमारी एप्लीकेशन है Indian Medical Lecture के नाम से प्ले स्टोर पे। तो आप क्या करो, प्ले स्टोर पर Indian Medical Lecture सर्च करोगे तो ये एप्लीकेशन आपको मिलेगी, इसको डाउनलोड कीजिएगा और यहाँ पे कोर्स डला हुआ है, बुक किताब खरीदे फ्री में पाए संपूर्ण ऑनलाइन कोर्स। यहाँ पे हम आपको पूरा एक साल का ऑनलाइन कोर्स देते हैं, तीन बुक हम पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करते हैं, हमारी खुद की बुक है तीन बुक, उसको आप सबको डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट करवा सकते हो, हिंदी इंग्लिश दो भाषा में।